हेलो नमस्कार दोस्तो मेरे चैनल बातमन्की पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो एक बेहत लोग प्रिये मानता है कि पूरे एक दिन यानि 24 घंटे में एक ऐसा समय आता है जब प्रतेक मनुस के जुबान पर माता सुरसती स्वयम आसीन होती है इस बिसे में ऐसा कहा जाता है कि समय के उपरांत जो सब्द मनुस बोलता है वो सच हो जाता है हम अकसर अपने बड़े बुजुर्गों की मुझ से सुनते हैं कि हमें हमेशा सुब और सकारात्मक बाते करनी चाहिए बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि किसी भी मनुस को अपसब्द और नाकारात्मक बाते नहीं करनी चाहिए क्योंकि क्या पता उस समय उनके मुझ पर माता सुरसती विराजमान हो और वो नाकारात्मक बात सच हो जाए तो सच में क्या ऐसा होता है यदि होता है तो किस समय माता सुरसती हमाई जुबान पर आसीन होती है दोस्तों यह कोरी कलपना नहीं बलगी पर मारिक सत है किसी के बारे में कभी ना तुब बुरा बोले और ना सोचे मा सरस्ती कब जीप पर आजाएं कुछ कहा नहीं जा सकता है तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि 24 घंटे का वो समय जिस वक्त मा सरस्ती हमाई जुबान पर आती है दोस्तों धर्द पुराणों के अंसार ये मानता है कि दात्री की 3 बचकर 10 मिनट से 3 बचकर 15 मिनट कि 5 मिनट या एक ऐसा सर्वोत्तम समय है जिस समय प्रतेक मनुस की जुबान पर माता सरस्ती स्वयम होती है इस 5 मिनट के बीचों बीच बोली गई कोई भी बात अवसे सच हो जाती है आप एक महिने तक लगतार इसी वक्त पर अपने मन की मनोकामना बोलें देखना मा सरस्ती आपकी हर इच्छा सच में पूरी कर देंगी दोस्तों मा सरस्ती विद्या बुध्धी ज्यान वा विवे की अधिश्ठातरी डेवी है इस अंधकार में जीवन से इंसान को सही राह पर ले जाने का सारा बीड़ा मा सरस्ती की कंधू पर है या देवी मनुस्य समाज को महंतम, संपत्ती, ग्यान संपता प्रदान करती है पुराणों में मा सरस्ती को कमल पर बैठा दिखाये जाता है कीचड में खिलने वाले कमल को कीचड इस परस नहीं कर पाता इसलिए कमल पर बिराजमान मा सरस्ती हमें यह संदेश देना चाहती है कि हमें चाहे कितने ही दूसित वातावरण में रहना पड़े परन्तु हमें खुद को इस तरह बना कर रखना चाहिए कि बुराई हम पर प्रभाव ना डाल सके